सुनील नरेन की घातक गेंदबाजी की बदौलत कोलकाता ने आईपीएल के एलिमिनेटर मैच में सोमवार को बैंगलोर को चार विकेट से हरा दिया। बैंगलोर ने कोलकाता के सामने जीत के लिए एक सौ उनतालीस रन का लक्ष्य रखा था। कोलकाता की टीम ने मैच के आखिरी ओवर में जीत हासिल कर ली। इस हार के साथ ही आरसीबी का सफर अब आईपीएल में खत्म हो गया है। कोलकाता की टीम अब दूसरे क्वालिफायर में दिल्ली कैपिटल्स के साथ 13 अक्टूबर को भिड़ेगी। सुनील नरेन को मैन ऑफ द मैच का खिताब दिया गया। इससे पहले बैंगलोर की टीम ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी का फैसला लिया। ओपनर देवदत्त पडिक्कल और Virat Kohli ने उनचास रन की साझेदारी की। देवदत्त पडिक्कल 21 रन के स्कोर पर फर्गुसन का शिकार बने। वहीं Virat Kohli ने 33 गेंद में उनतालीस रन की पारी खेली। के एस भरत ने 9 रन बनाए, वहीं एबी डिविलियर्स ने 11 रन और ग्लेन मैक्सवेल ने 15 रन बनाए। सुनील नरेन ने K S Bharat, Virat Kohli, AB de Villiers और ग्लेन मैक्सवेल का विकेट लिया। शाहबाज अहमद 13 रन बनाए, उन्हें लॉकी फर्गुसन ने आउट किया। डेनियल क्रिस्टिन 9 रन के स्कोर पर रन आउट हो गए। बेंगलोर की टीम ने 20 ओवर में 7 विकेट पर 138 रन बनाए। सुनील नरेन ने 4 ओवर के स्पेल में 21 रन देकर 4 विकेट लिए। लॉकी फर्गुसन ने 4 ओवर के स्पेल में 30 रन देकर दो बल्लेबाजों को पवेलियन भेजा। वरुण चक्रवर्ती ने 4 ओवर में 20 रन दिए, वहीं साकिब अल हसन ने 4 ओवर के स्पेल में सिर्फ 24 रन दिए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी कोलकाता की टीम ने मजबूत शुरुआत की। ओपनर शुभमन गिल और वेंकटेश अय्यर ने 41 रन की साझेदारी की। शुभमन गिल 18 गेंद में 29 रन बनाकर आउट हुए। राहुल त्रिपाठी ने निराश किया और महज 6 रन बनाए। वेंकटेश अय्यर भी 26 रन की पारी खेलकर पवेलियन लौटे। मगर इसके बाद बल्लेबाजी करने उतरे सुनील नरेन ने डेनियल क्रिस्टिन के एक ओवर में 3 छक्के जड़कर कोलकाता को वापस मैच में लाया। नीतीश राणा 23 रन की पारी खेलकर युजवेंद्र चहल का शिकार बने। मोहम्मद सिराज ने हालांकि एक ओवर में 2 विकेट लेकर मैच को रोमांचक बनाया। मोहम्मद सिराज ने एक ही ओवर में सुनील नरेन और दिनेश कार्तिक का विकेट हासिल किया। सुनील नरेन 15 गेंद में 26 रन, वहीं दिनेश कार्तिक 10 रन बनाकर आउट हुए। आखिरी ओवर में कोलकाता को जीत के लिए 7 रन बनाने थे। कप्तान इयॉन मॉर्गन और साकिब अल हसन ने बेंगलोर को कोई और मौका नहीं दिया और 19.4 ओवर में कोलकाता को जीत दिला दी। कप्तान मॉर्गन 5 रन और साकिब अल हसन 9 रन बनाकर नाबाद रहे। बेंगलोर के लिए युजवेंद्र चहल ने 4 ओवर में 16 रन देकर 2 विकेट लिए। वहीं हर्षल पटेल ने 4 ओवर के स्पेल में 19 रन देकर 2 बल्लेबाजों को पवेलियन भेजा। वहीं इस हार के साथ ही आरसीबी का पहला आईपीएल खिताब जीतने का सपना भी पूरा नहीं हो सका। Virat Kohli की टीम आरसीबी अब तक एक बार भी आईपीएल का खिताब नहीं जीत सकी है। खेल जगत और अन्य लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।